तो फ्रेंड्स, अगर से आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए।
आज के पाठ का नाम है निंदा रस, जिसके लेखक हैं हरिशंकर परसाई। हरिशंकर परसाई जी का जन्म 22 अगस्त 1924 को मध्य प्रदेश में हुआ। यह बहुत जाने माने हास्य व्यंग्य साहित्यकार रहे हैं। इनकी कहानियां और रचनाएं बहुत ही मनोरंजक और व्यंग्य से भरी होती हैं। व्यंग्य को इंग्लिश में कहते हैं सटायर और सार्काज्म। आज हम इनके द्वारा लिखित व्यंग्य रचना निंदारस करने वाले हैं। सबसे पहले हम इस रचना का परिचय आपसे करवाएंगे। किसी कविता या कहानी को पढ़ने या सुनने में जिस आनंद का अनुभव होता है उसे ही रस कहा जाता है। निंदा का अर्थ होता है आलोचना करना, जिसे अंग्रेजी में हम कह सकते हैं Criticism. आज की इस रचना में लेखक बता रहे हैं कि दूसरे की निंदा करने में अधिकतर लोगों को बहुत आनंद आता है। कुछ लोग दूसरे व्यक्ति की निंदा ईर्ष्या भाव यानी जेलसी के कारण करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका यह स्वभाव यानी हैबिट बन जाता है कि बिना कारण ही वह दूसरों की निंदा करके आनंद लेते हैं। और कुछ ऐसे लोग होते हैं जो खुद को दूसरे से बड़ा साबित करने के लिए निंदा करने में लगे रहते हैं। लेखक ने ऐसे ही कुछ लोगों पर अपनी रचना के द्वारा करारा प्रहार यानी अटैक किया है। लेखक कहते हैं कि निंदा करना इंसान का एक सहज गुण है यानी नेचुरल टेंडेंसी है। निंदा करने में हर व्यक्ति को मजा आता है। इस रचना के माध्यम से लेखक निंदा करने की आदत से हमें परिचित करवाना चाहते हैं। साथ ही जहां तक संभव हो सके मनुष्यों को निंदा करने से बचना चाहिए। इसी उद्देश्य से लेखक ने यह रचना लिखने का चयन किया है। इस पाठ के बीच-बीच में लेखक कुछ हिंदू धर्म से जुड़ी पौराणिक कहानियां भी सुनाते हैं। इन कहानियों में आए पात्रों यानी कैरेक्टर्स के जीवन की घटनाओं को जब लेखक सुनाते हैं तो इस रचना को समझना और आसान हो जाता है। अपनी बात समझाने के लिए लेखक ने कुछ पात्रों का सहारा लिया है जिनका कोई नाम नहीं है। उन्हें केवल क, ख और ग कहकर बुलाया है। तो चलिए शुरू करते हैं हरिशंकर परसाई जी द्वारा लिखित हास्य व्यंग्य रचना निंदा रस।
सुबह का समय है, चाय पीने के बाद लेखक अखबार पढ़ रहे हैं कि इतने में ही उनके एक दोस्त क इतनी तेजी से कमरे में घुसे कि लेखक को लगा जैसे साइक्लोन आ गया हो। साइक्लोन यानी चक्रवर्ती तूफान। क कहीं बाहर रहते हैं और बहुत महीनों के बाद उनके घर आए हैं। लेखक को देखकर क उन्हें कसकर पकड़ लेते हैं और गले लग जाते हैं। इस गले लगने वाले एपिसोड से लेखक को महाभारत की एक कहानी याद आ जाती है। यह कहानी कुछ इस प्रकार है कि महाभारत के युद्ध में धृतराष्ट्र के पुत्र दुर्योधन की मृत्यु पांडु पुत्र भीम के द्वारा होती है। धृतराष्ट्र क्रोध से भर जाते हैं और भीम से बदला लेना चाहते हैं। जब युद्ध समाप्ति के बाद भीम अपने बड़े काका धृतराष्ट्र को मिलने आते हैं तो वह भीम को अपने गले लगने के लिए पास बुलाते हैं। श्री कृष्ण जो पास में ही खड़े हैं, भीम को रोक लेते हैं और उनका पत्थर का पुतला धृतराष्ट्र के सामने खड़ा कर देते हैं। क्रोध से भरे हुए धृतराष्ट्र पुतले को भीम समझकर जोर से जकड़ लेते हैं। पत्थर का पुतला चूर चूर हो जाता है। झूठे दिखावे की खुशी में वह भीम को अपने पास बुलाते हैं, लेकिन मन में तो उनके कुछ और ही था। यह है महाभारत की कहानी। यह कहानी लेखक को इसलिए याद आ रही है क्योंकि पिछली रात लेखक को उनकी एक और मित्र ने पहले ही बता दिया था कि क अपने ससुराल आए हुए हैं और ग के साथ दो तीन घंटे बैठकर उन्होंने लेखक की निंदा की है, यानी चुगलियां की हैं। इस सूचना के बाद जब उस दिन सवेरे क लेखक के गले लगा तो जैसे भीम की ही तरह लेखक ने अपने मन को शरीर से निकालकर कांटों से भरा हुआ शरीर क की बाहों में दे दिया। रचना में आगे बढ़ते हुए लेखक लिखते हैं कि कुछ लोग निर्दोष मिथ्यावादी होते हैं। लेखक व्यंग्य करते हुए अपने दोस्त क के बारे में कहते हैं कि वह पक्का अभिनेता है, यानी एक्टिंग बहुत अच्छी कर लेता है। क कहता है, अभी सुबह की गाड़ी से उतरा और एकदम तुमसे मिलने चला आया। लेखक मन ही मन हंसते हैं और सोचते हैं कि यह कितना झूठ बोल रहा है। कल से आया हुआ है और उनसे कह रहा है कि अभी आया है। छोटी सी बात पर झूठ बोलने की आवश्यकता नहीं है, पर वह बोल रहा है।
लेखक कहते हैं कि कुछ लोग निर्दोष मिथ्यावादी होते हैं। इन लोगों की आदत बन जाती है बात बात में झूठ बोलना। ऐसे लोग बहुत आसानी से और अनावश्यक ही झूठ बोलते हैं। कहने का मतलब है कि कुछ लोग without any effort and with no purpose झूठ बोलते रहते हैं। लेखक अपने ऐसे ही एक रिश्तेदार के बारे में कहते हैं कि अगर वह मुंबई जा रहे हैं तो कहेंगे कि कोलकाता जा रहा हूँ। ठीक बात तो उनके मुंह से निकल ही नहीं सकती। उनका मित्र क भी इसी तरह का स्वाभाविक झूठ बोलने वाला व्यक्ति है। फिर दोनों दोस्तों में बातचीत का सिलसिला शुरू हुआ। अब क ने ग की निंदा शुरू कर दी। इसके बाद जिस किसी का भी नाम मुंह से निकल आता, उसी की निंदा क करना शुरू कर देता। लेखक लिखते हैं, अद्भुत है मेरा यह मित्र, उसके पास दोषों का कैटलॉग है। कैटलॉग मतलब सूची यानी लिस्ट है। उसने अपने दिमाग में एक कैटलॉग बना रखा है जिसमें दुनिया भर के दोष लिखे हुए हैं। लेखक ने सोचा कि जब यह सबकी निंदा कर ही रहा है तो क्यों ना मैं अपने विरोधियों की ही निंदा करवा लूं। लेखक एक एक करके अपने विरोधियों का नाम लेते गए और क उनकी निंदा करता रहा। निंदा सुनकर लेखक को बहुत सुख मिला। इसके बाद से लेखक के मन में अपने निंदक मित्र क के लिए कोई भी मैल या बैर नहीं रहा। अब लेखक को यह मित्र पसंद आ रहा है। तीन चार घंटे के बाद जब वह मित्र चला गया तो लेखक के मन में बहुत संतोष और शांति थी। अब सवाल उठता है कि लेखक के मन में क्यों शांति थी? तो इसका जवाब है कि अपने विरोधियों की निंदा सुनने के बाद लेखक संतुष्ट हो गए थे, जो वह खुद नहीं कर पा रहे थे। वह निंदा उन्होंने अपने मित्र के मुंह से जब सुनी तो उन्हें बहुत शांति मिली। लेखक ने निंदा को महान बताया है, उसे ग्लोरीफाई किया है। लेखक निंदा की महिमा का बखान करते हुए लिखते हैं कि अगर एक जगह पर दो चार निंदक यानी क्रिटिसाइज करने वाले बैठे हों तो उनके जैसी एकाग्रता यानी कंसंट्रेशन भगवान के भक्तों में भी नहीं मिलेगी। इसका यह मतलब है कि अगर निंदा करने वाले की तुलना भगवान के भक्तों के साथ की जाए तो निंदक जीत जाएंगे, क्योंकि उनके जैसी एकाग्रता भक्तों में भी नहीं मिलेगी। निंदकों यानी चुगली करने वाले लोगों में जो बातें देखने को मिलती हैं वह हैं एकाग्रता यानी कंसंट्रेशन, गहरी दोस्ती और निमग्नता यानी तल्लीन हो जाना, डीपली इन्वॉल्व्ड हो जाना।
इसलिए साधु संत भी निंदक को आँगन कुटी छवाए यानी पास रखने की सलाह देते हैं। जैसे अंग्रेजी में कहा गया है, keep your friends close and your enemies closer. लेखक ने निंदा करने वालों की एक और कैटेगरी बताई है जिसे वह मिशनरी निंदक कहते हैं। यह वह होते हैं जिनका धर्म ही निंदा करना है। Their mission in life is to criticize only. ऐसे लोग किसी का बुरा नहीं सोचते, ना ही उनसे कोई द्वेष या बैर रखते हैं, पर आदतन निंदा करते रहते हैं। मिशनरी निंदक चौबीसों घंटे निंदा करने के पवित्र भाव में लगे रहते हैं। लेखक थोड़े सरकास्टिक हो जाते हैं और कहते हैं कि ऐसे निंदक निष्पक्ष यानी इम्पार्शियल होते हैं, वह किसी से पक्षपात नहीं करते, सबकी निंदा बराबर की करते हैं। वह निर्लिप्त यानी डिटैच्ड होते हैं, किसी से भी लगाव नहीं रखते। इन लोगों के लिए निंदा टॉनिक होती है। जिस तरह टॉनिक हमें ताकत देता है, हमारी थकान को दूर करता है, उसी तरह निंदा इन लोगों के लिए दवा का काम करती है जो इनमें स्फूर्ति और शक्ति लाती है। निंदकों के संघ के बारे में बताते हुए लेखक लिखते हैं कि आज का जमाना ट्रेड यूनियंस का है। जिस तरह ट्रेड यूनियंस का नेटवर्क होता है, उनकी मंडलियाँ होती हैं, उसी तरह निंदकों की भी मंडलियाँ या फिर संघ बन चुके हैं। संघ के सदस्य सब जगह से खबरें लाते हैं और अपने प्रधान यानी हेड को सौंप देते हैं। यह कच्चा माल होता है। अब प्रधान इन खबरों में कुछ और चटपटी बातें डालकर उसका पक्का माल बनाता है और फिर सभी सदस्यों को यह खबरें आगे फैलाने को दे दी जाती हैं। यह बहुत फुर्सत का काम होता है। जिनके पास कुछ और करने को नहीं होता, वे इसे बड़ी खूबी से करते हैं। एक और प्रकार की निंदा के बारे में लेखक बताते हैं जो ईर्ष्या और द्वेष से की जाती है। एक व्यक्ति जब दूसरे की खुशी को, तरक्की को देखकर जलता है और निंदा करता है, उसी को ईर्ष्या द्वेष से प्रेरित निंदा कहा गया है। इस प्रकार का निंदक बड़ा दुखी होता है। ईर्ष्या से चौबीसों घंटे जलता रहता है और निंदा करने के बाद ही उसे शांति मिलती है। यह निंदक जब दूसरे की काबिलियत देखता है तो अपनी कमी या अयोग्यता उससे सही नहीं जाती, वह बौखला जाता है। जिस तरह एक कुत्ता सारी रात चाँद को देखकर बिना कारण के भौंकता रहता है, उसी तरह यह निंदक भी रात भर निंदा में लगा रहता है।
जिसकी चुगली हो रही है उसे मालूम ही नहीं होता, वह तो आराम से सोता है, लेकिन निंदा करने वाले को कभी चैन नहीं आता और ना ही रात को नींद आती है। जलन और ईर्ष्या से भरा हुआ ऐसा निंदक हमेशा तड़पता रहता है। निंदा का उद्गम यानी बर्थ और बिगिनिंग कैसे हुई, अब इसके बारे में हम समझेंगे। लेखक का मानना है कि निंदा का उद्गम यानी जन्म हीनता और कमजोरी से होता है। हीनता का मतलब है इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स। बहुत लोग ऐसे होते हैं जिनमें हीनता के भाव आ जाते हैं, तब वह अपने अहम यानी घमंड को संतुष्ट करने के लिए दूसरों की निंदा करते हैं। आसान शब्दों में हम कह सकते हैं कि अपनी ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए वह अपने से बेहतर लोगों की निंदा करके शांति पाते हैं। अब लेखक स्वर्ग में रहने वाले इंद्र की कहानी सुनाते हैं। लेखक कहते हैं कि इंद्र और सभी देवता पूरा दिन कोई काम नहीं करते। काम करने के लिए उनके पास बहुत से दास दासियां हैं। अपने आलस के कारण उन्हें गुमनाम होने का डर हमेशा बना रहता है। यही कारण है कि यह सभी मनुष्यों से जलते हैं, क्योंकि मनुष्य लगातार काम करते रहते हैं और अपनी पहचान बनाते हैं। लेखक के अनुसार इंद्र बड़े ईर्ष्यालु माने गए हैं। लेखक कहते हैं कि निंदा कुछ लोगों की पूंजी होती है। पूंजी का मतलब होता है संपत्ति या प्रॉपर्टी। लेखक लिखते हैं कि कुछ लोग निंदा करना अपना हक समझते हैं। इन लोगों को लगता है कि शोहरत पाने का सबसे आसान तरीका है दूसरे के जीवन का निरीक्षण यानी एग्जामिनेशन करना। यह किसी को भी अपना टारगेट बना लेते हैं। लोगों के जीवन से जुड़ी बातों में मिर्च मसाला लगाकर सबको कहानियां सुनाते हैं। इनको यह गलतफहमी रहती है कि उनसे बेहतर कोई नहीं है। अपने चरित्र यानी कैरेक्टर को देखने की उन्हें फुर्सत नहीं होती, लेकिन दूसरे के चरित्र को तार-तार कर देते हैं। ऐसे लोग हिपोक्रेट यानी पाखंडी होते हैं। हिपोक्रेट एक ऐसा इंसान होता है जो सबको अच्छा आचरण रखने की शिक्षा देता है, लेकिन खुद कोई उसूल नहीं अपनाता। इस रचना को पढ़ने के बाद जो निष्कर्ष यानी कंक्लूजन निकलता है वह कुछ इस प्रकार है कि यह निबंध एक हास्य रचना है। निंदा करने वाले लोगों पर लेखक ने अच्छा व्यंग्य कसा है। जो लोग अपने अहंकार और हीनता में जकड़े रहते हैं वह हमेशा दूसरों की निंदा करके संतुष्ट होते हैं।
ऐसे लोग खुद तो किसी लायक होते नहीं, पर दूसरों की तरक्की को देखकर जलते हैं, उनमें दोष ढूंढते हैं और फिर निंदा का कार्यक्रम शुरू कर देते हैं। हिंदी साहित्य में नवरसों का बखान किया गया है। नवरस यानी नौ रस, जैसे श्रृंगार रस, वीर रस, रौद्र रस आदि। लेखक ने निंदा रस को इन नौ रसों की भांति एक दसवां रस माना है। उनका मानना है कि निंदा रस में डूबकर हर कोई एंजॉय करता है, यानी आनंद पाता है। कुछ लोगों के लिए निंदा टॉनिक का काम करती है। निंदा करके उनमें चुस्ती और स्फूर्ति आती है। कुछ अन्य निंदा को अपनी पूंजी यानी प्रॉपर्टी समझते हैं। वह किसी को नहीं बख्शते, सबकी निंदा करते हैं। कुछ लोगों के पास तो निंदा करने के लिए दोषों का कैटलॉग यानी लिस्ट बना होता है। हंसते हुए लेखक लिखते हैं कि कुछ ऐसे मिशनरी निंदक होते हैं जो भक्तों की तरह पवित्र भाव से निंदा करते हैं। लेकिन सच माने तो निंदा का उद्गम यानी जन्म हीनता और कमजोरी से ही होता है। इन कमियों में जकड़ा हुआ इंसान सबसे बड़ा निंदक है। अंत में लेखक लिखते हैं कि अपने मित्र से मुलाकात के करीब 10-12 घंटे के बाद अब उनका मन शांत हो गया है, क्योंकि उन्होंने भी जी भरकर निंदा की है। सूरदास जी ने ठीक कहा है कि निंदा सबद रसाल, यानी निंदा में बड़ा रस है, निंदा करने में बड़ा आनंद है। इसके साथ ही इस पाठ की व्याख्या खत्म होती है। आशा करती हूँ कि आपको यह व्यंग्य रचना मेरी व्याख्या के द्वारा समझ आ गई होगी। Happy Learning.